जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठम के ज्योतिष विभाग द्वारा नित्य दैनिक वैदिक panchang और राशिफल पर विमर्श किया जाता है। आज 29 जुलाई 2022 के दैनिक वैदिक panchang का प्रबोधन कर रहे हैं। यह 105वां महर्षि संवत्सर चल रहा है। दो हज़ार उन्यासी विक्रम संवत्सर के अंतर्गत इस समय अयन दक्षिणायन है, वर्षा ऋतु है, श्रवण मास है और शुक्ल पक्ष की पुनीत प्रतिपदा tithi है। आज शुक्रवार है, पुष्य नक्षत्र है, सिद्धि योग है और किंस्तुघ्न करण है। आज प्रातः पाँच बजकर तेईस मिनट पर सूर्योदय हुआ है और सायंकाल छह बजकर सैंतीस मिनट पर सूर्यास्त होगा। इस तरह आज के इस पुनीत दिवस को और मंगलकारी बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसका चिंतन मनन करने के लिए राशिफल पर दृष्टि डालते हैं। मेष राशि, जिस पर मंगल और राहु का गोचर चल रहा है, कार्य सिद्धि के संकेत हैं, पराक्रम का विस्तार होगा, भूमि भवन में आय के योग हैं, किंतु तनाव भी रह सकता है। एतदर्थ आप रुद्राभिषेक करें, आपका कल्याण होगा। वृष राशि पर आज मनोनुकूल सफलता के संकेत दिखाई दे रहे हैं। धर्म मार्ग से उन्नति प्राप्त होगी। आप विष्णु सहस्रनाम का पाठ करें और अच्छा रहेगा। मिथुन राशि पर शुक्र का गोचर चल रहा है। आपके कल्याण के सभी द्वार खुले हैं। माँ भगवती दुर्गा की उपासना करें तो सर्वविध आपके कल्याण के मार्ग खुल जाएंगे और आपकी उन्नति होगी। कर्क राशि पर चंद्रमा, बुध और सूर्य, इन तीन ग्रहों के संयोग से प्रकृति की अनुकूलता संकेतित हो रही है। शनि की सप्तम दृष्टि भी पड़ रही है। एतदर्थ मन भावुक रहेगा, किंचित तनाव रह सकता है, व्याकुलता के भी योग हैं। ऐसी स्थिति में धैर्यपूर्वक धर्म करते रहें, देव दर्शन करें, माता पिता का आशीर्वाद लें तथा भगवान नारायण का स्तवन मनन पूजन करें, आपका शुभ होगा।
सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों का स्वभाव उग्र होता है। एतदर्थ आप संयमित भाषा का प्रयोग करें, कटुवचन न बोलें और क्रोध पर संयम रखें, निश्चय ही आपका कल्याण होगा। राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों पर बृहस्पति की सप्तम दृष्टि पड़ रही है। मन सहज, शांत और आनंद युक्त रहेगा। पदोन्नति के योग हो रहे हैं। मांगलिक कार्य का समाचार प्राप्त होगा। उत्तर दिशा से आपके लिए कोई अनुकूल संदेश प्राप्त होगा। दिवस को और अच्छा बनाने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करें। तुला राशि। केतु का गोचर चल रहा है, मंगल राहु की सप्तम दृष्टि है, किंचित तनाव रह सकता है, पराक्रम का विस्तार होगा। यश कीर्ति मान प्रतिष्ठा के लिए आप गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र का पाठ करें तथा देव दर्शन करें। वृश्चिक राशि के जातकों का आज का दिवस शुभ होगा। किंचित भावुकता रह सकती है और छोटी-छोटी बातों पर आप अधीर हो सकते हैं, तो व्याकुल होने की आवश्यकता नहीं है। संयम बनाए रखें और भगवान शिव का स्तवन मनन पूजन करें। ओम नमः शिवाय का जप करें। धनु राशि। धनु राशि पर शुक्र की सप्तम दृष्टि पड़ रही है। आज मन बहिर्मुखी रहेगा। आनंद, उत्सव और भ्रमण के लिए लालायित रहेंगे। कार्य क्षेत्र में उत्साह बना रहेगा। युक्त आज का दिवस व्यतीत होगा। और अच्छा करने के लिए संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ करें। मकर राशि। मकर राशि पर शनि का गोचर चल रहा है। चंद्रमा, बुध और सूर्य अपनी सप्तम दृष्टि से देख रहे हैं। एतदर्थ आज मन अधीर रह सकता है, व्याकुल रह सकता है, छोटी-छोटी बातों पर तनाव हो सकता है। कार्य होंगे पर विलंब से होंगे। एतदर्थ धैर्य बनाए रखें, भगवान शिव की आराधना करें, ओम नमः शिवाय का जप करें। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों का आज का दिवस अत्यंत शुभ व्यतीत होगा। आपके जीवन में कुछ उत्सव की भूमिका बन रही है, मांगलिक कार्य के योग बन रहे हैं, उत्साह बना रहेगा, पराक्रम में वृद्धि होगी। एतदर्थ आप राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें।
मीन राशि, बृहस्पति का गोचर चल रहा है। अध्ययन, मनन, चिंतन में आज सफलता प्राप्त होगी। आज आपकी बुद्धि प्रखर है, इसका आप सदुपयोग करें और लोक कल्याण के कार्य करें। अपने मनोरथ को पूर्ण करने के लिए श्री सूक्त और पुरुष सूक्त का पाठ करें और कराएं, जिससे कल्याण होगा। आप सभी के लिए अनंत शुभकामनाएं। जय गुरुदेव।